नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल इश्वक्स इजिकेसन में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हिंदू या ग्लोबल सॉल्यूशन लिमिटेड क्या इस कंपनी को वाई करना चाहिए आज इस कंपनी में आपको 50% से जादे की गिरावट देखने को मिला उसके पीछे के रीजन क्या है क्या उसमें हमारा कोई बेनेफिट है या पिर हमारा टोटली लॉस है सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे वीडियो में लास तक बने रहे हैं कोई भी पार्ट मिस न करें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करने और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न न भूले सबसे पहले अगर इस company के 52 week low की बात के तो 1125 रुपए का level आपको देखने को मिलेगा जबकि आज यह company close हुआ है 1310 रुपए पे अगर इस company के previous close की बात करें यानि कल यह company close हुआ था 2735 रुपए पे दोस्तो अगर इस company के आज के opening की बात के तो 1300 पे यह company open हुआ यानि कि आज के opening और previous की closing दोनों में काफी बड़ा difference आपको देखने को मिल जाएगा तो उस difference के पीछे region क्या है सबसे पहले उसको देख लेते हैं दोस्तो company ने bonus announce पहले कर रखा था जिसका आज x date था अगर ratio की बात के तो 1 is to 1 का ratio आपको देखने को मिल जाएगा तो इसी में adjustment जो price हुआ है इसलिए आपको इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिल ला है लेकिन जो इसमें share holders already हैं उनके लिए भी काफी बड़ा good news है आप देखेंगा 28 रूपे पर share के हिसाफ़चे आपको dividend भी मिलेगा और यह जो dividend का amount है यह directly आपके saving account में जाएगा जो की काफी अच्छी बात है तो देखेंगे इस company के और detail की दोस्तो अगर इस company को आप buy कर रखे हैं तो आप चाहें तो long term के लिए इस company को hold करके चल सकते हैं और अगर आपने short term के लिए इस company को buy कर रखा है तो आप चाहें तो 1180 रूपे के पास अपना इस top loss लगा कर company को आगे के लिए continue कर सकते हैं जो लोग इस company को free centi करना चाहते हैं क्या उन्हें buy करना चाहिए बिल्कुल आप चाहें तो buy करके चल सकते हैं दो से तीन installment में इस company को buy करें और long term के लिए hold करें तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो को like करें, share करें, subscribe करें Thank you for watching this video